हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो 18 महीने के बकाया पर बहुत बड़ी मैं अपडेट लेकर आया हूँ। DA एरियर्स का जो है इंतज़ार ख़त्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो पूरे वीडियो को हम डिटेल में जानेंगे। इसके अलावा मैं केंद्र सरकार के पाँच बड़े फैसले बताने वाला हूँ जो अभी अभी लागू हुए हैं सभी कर्मचारियों, पेंशनर्स और राज्य कर्मचारियों पर। तो ये वीडियो सभी कर्मचारियों, पेंशनर्स और राज्य कर्मचारियों के लिए DA से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। साथ ही साथ हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए आप सब्सक्राइब के राइट साइड में एक घंटे का निशान है, उस पर प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना बिल्कुल मत भूलेगा, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारी वीडियोस को कंटिन्यू वॉच कर पाएंगे। चलिए आपको DA पर जो एरियर के बकाया है उससे रिलेटेड न्यूज़ इन्फॉर्मेशन हम बाद में देंगे। उससे पहले केंद्र सरकार के पांच जो बड़े फैसले हुए हैं उन पर हम जो है उन पर वीडियोस पर इंफॉर्मेशन पहले देख लेते हैं। चलिए आपको लेके चलते हैं पहली न्यूज़ पर। आप देख सकते हैं, आप सभी को पता है कि केंद्र सरकार कर्मचारियों को अभी तक जो है एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक आपको इकतीस परसेंट महंगाई भत्ता और महंगाई राहत आपको प्रोवाइड करा चुकी है। लेकिन अब जो है एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से इकतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस तक, सॉरी जो जून का लास्ट मंथ है, जून दो हज़ार इक्कीस तक के लिए जो छः महीने के ड्यूरेशन का DA और डीआर है वो भी आपको अब प्रोवाइड किया जाना है, जिसकी अनाउंसमेंट, जिसकी घोषणा बहुत ही जल्दी हो सकती है। बहुत ज़्यादा चांसेस हैं तो अगले वीक में हो सकती है। तो उसी से रिलेटेड ये बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। आप सभी को पता है जो DA होता है वो all India consumer price index का जो डेटा है, जो ministry of labour and bureau यानी श्रम मंत्रालय की तरफ से जारी किया जाता है। देन उसको DA कैलकुलेटर में पुटअप करने के बाद ही पता लग पाता है कि आपको कितने प्रतिशत महंगाई भत्ता और महंगाई राहत सरकार प्रोवाइड कराएगी। तो आप देख सकते हैं लास्ट मंथ का जो ये जो है all India consumer price index का डेटा है और इसी के बेसिस पर आपका महंगाई भत्ता और महंगाई राहत तय किया जाता है। तो आपका जो छः महीने का महंगाई भत्ता और महंगाई राहत यानी DA और डीआर बचा हुआ है वो कितना होगा वो हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। यानी आपको अगले महीनों में यानी अगले मंथ की सैलरी में कितने प्रतिशत और महंगाई भत्ता और महंगाई राहत ऐड होने वाला है वो भी हम आपको यहाँ पर बताने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं वो जो महंगाई भत्ता का all India consumer price index का जो डेटा निकल कर आया वो देख सकते हैं आप एक सौ इक्कीस दशमलव सात है C P I I W. अब इसको जो है DA कैलकुलेटर में पुटअप करेंगे और हम आपको बताएंगे कितने प्रतिशत आपको महंगाई भत्ता मिलने वाला है। तो चलिए आपको लेके चलते हैं उस DA कैलकुलेटर में। आप सभी को पता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ से थोड़ा सा पिछले मंथ्स की बात करें तो एक सौ उन्नीस दशमलव छः अंक थे, जिसके बेसिस पर आपका उनतीस दशमलव पाँच छः परसेंट DA और डीआर था। आगे बात करते हैं अप्रैल मंथ की, तो एक सौ बीस दशमलव एक अंक हुआ, बढ़ोतरी इसमें भी हुई, तो तीस दशमलव एक जीरो परसेंट DA और डीआर आपको यहाँ पर मिला। अब बात करते हैं मई 2021 की, तो इसमें फिर से बढ़ोतरी हुई जीरो पॉइंट फाइव अंक की, इसके बेसिस पर आपका तीस दशमलव छः पाँच परसेंट DA और डीआर बढ़ता हुआ दिखाई दिया। अब आगे देख सकते हैं जून 2021 की, जिसमें आप देख सकते हैं जो अंक में बढ़ोतरी हुई वो था एक सौ इक्कीस दशमलव सात यानी एक पॉइंट एक all India consumer price index की डेटा की बढ़ोतरी हुई। अब उसके बेसिस पर आपका महंगाई भत्ता आप देख सकते हुआ इकतीस दशमलव दो चार, और इसको राउंड फिगर में अगर हम लेते हैं तो इकतीस परसेंट आपका महंगाई भत्ता होता है, और प्रेजेंट में आपको सरकार अट्ठाईस परसेंट महंगाई भत्ता और महंगाई राहत आपको प्रोवाइड करा रही है। तो सीधे सीधे तीन परसेंट की और वृद्धि हुई है। अब उस तीन परसेंट की वृद्धि जो है आपको जनवरी और सॉरी आपको जुलाई और अगस्त मंथ के एरियर के साथ में प्रोवाइड कराई जाएगी, यानी सितंबर मंथ की सैलरी में, यानी आपकी तीन मंथ तीन तीन प्रतिशत महंगाई भत्ते और महंगाई राहत के साथ फिर से बढ़ोतरी होने वाली है, जिससे कर्मचारियों, पेंशनर्स और राज्य कर्मचारियों के जो है सैलरी में काफ़ी हद तक काफ़ी इजाफा होने वाला है। तो ये एक बहुत बड़ी खबर थी। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ लेके चलते हैं। जो केंद्र सरकार ने बड़ा फैसला किया था, वो बड़ा फैसला किया था, आप देख सकते हैं ये जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था वो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर की तरफ से तेरह अगस्त दो हज़ार इक्कीस को एक बहुत ही महत्वपूर्ण या बोल सकते हैं इंपॉर्टेंट ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया गया था ऐसे कर्मचारियों के लिए जो छठवें वेतन आयोग के हिसाब से सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिसेस में या सेंट्रल ऑटोनोमस बॉडीज़ में काम कर रहे हैं, उन सभी कर्मचारियों और पेंशनर्स का महंगाई भत्ता सरकार ने एक जुलाई 2021 से लागू किया है। आप देख सकते हैं जो छठवें वेतन आयोग के हिसाब से काम करते हैं वो एक सौ चौंसठ से एक सौ नवासी परसेंट हुआ, यानी उसमें सीधे सीधे 25 परसेंट की सरकार ने वृद्धि की है। आप सभी को पता है कि बाकी जो सातवें वेतन आयोग के हिसाब से कर्मचारी और पेंशनर्स काम कर रहे थे या रिटायरमेंट हो चुके हैं तो उनको पहले ही जो है नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया था, लेकिन जो छठवें वेतन आयोग के हिसाब से काम कर रहे हैं उनका नोटिफिकेशन अभी आया तेरह तारीख को, लेकिन उनको एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस से ही प्रोवाइड कराया जाएगा, जिसमें सीधे सीधे पच्चीस परसेंट की बढ़ोतरी इसमें की गई है। चलिए नेक्स्ट सरकार के बड़े नोटिफिकेशन की तरफ से लेके चलते हैं। अब बात कर लेते हैं कि ये भी नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के डिपार्टमेंट और एक्सपेंडिचर की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया था, जिसमें कर्मचारियों और जो भी ऑटोनोमस बॉडीज़ में काम करने वाले कर्मचारी हैं उन सभी का एच आर ए यानी कि मकान किराया भत्ता में सीधे सीधे एक से लेके तीन परसेंट की वृद्धि हुई है। यानी कि इससे भी सैलरी कर्मचारियों की सैलरी में बहुत ज़्यादा फर्क पड़ा है। बहुत जो है इस कर्मचारियों को इसमें खुशी हुई है कि उनका DA बढ़ने के साथ साथ एचआरए में भी काफ़ी हद तक बढ़ोतरी हुई थी। तो कितनी बढ़ोतरी हुई वो मैं आपको अपने प्रीवियस वीडियोस में बताने बताया भी चुका हूँ। हालांकि देख सकते हैं आप अभी आपको एक्स सिटीज़ में चौबीस परसेंट DA और अब एक्स एक्स सिटीज़ में आपको चौबीस परसेंट एच आर ए मिलता है, वाई सिटी में आपको सोलह परसेंट मिलता है, देन रेस्पेक्टिवली जेड सिटी में आपको आठ परसेंट मिलता है। अब बढ़ोतरी कितनी हुई आप देख सकते हैं यहाँ पे जो चौबीस परसेंट है उसमें सत्ताईस परसेंट हो गया है, यानी कि आपको मिलने भी लगा है।
और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर ने अभी कुछ पिछले वीक में नोटिफिकेशन भी निकाला था। उन्होंने बोला था कि जो नोटिफिकेशन 2017 में निकाला गया था वही नोटिफिकेशन है, इसमें सेपरेट नोटिफिकेशन अलग से नहीं निकाला जाएगा, क्योंकि बहुत सारे कर्मचारी इस चीज़ का वेट कर रहे थे कि सरकार जो है फिर से नोटिफिकेशन निकालेगी जिसके बेसिस पर फिर से एचआरए में बढ़ोतरी होगी। लेकिन उन्होंने क्लियर क्लैरिफाई करते हुए बोला कि न्यू नोटिफिकेशन की कोई भी ज़रूरत नहीं है, जो 2017 में नोटिफिकेशन निकाला गया था मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर की तरफ से वही नोटिफिकेशन वैलिड होगा, उसी से सारे आगे जो एचआरए में बढ़ोतरी होगी। तो एक्स परसेंट में 27% की बढ़ोतरी हुई, जिसमें 3% की सीधी सीधी बढ़ोतरी हुई। वाई परसेंट में 16% 18% हुआ, जिसमें 2% की बढ़ोतरी हुई। और जेड परसेंट जेड सिटीज़ में जो है 8% की जगह 9% हुआ और इसमें भी 1% की वृद्धि हुई, जिससे कर्मचारियों के सैलरी में काफ़ी हद तक इसमें भी बढ़ोतरी हुई है। इसके अलावा मैं एक इन्फॉर्मेशन थोड़ी सी और दे दूँ कि अब जब अब आपका एचआरए कब बढ़ेगा, बहुत सारे कर्मचारी पूछ रहे थे इसके बाद। अब इसके बाद जो है फिर से एचआरए अब बढ़ेगा जब आपका डीएनएस अलाउंस से 50% क्रॉस करेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे ही 50% यहाँ पे क्रॉस करेगा तो उसके बाद में जो अभी 27% है वो फिर से 30% होगा, जो आपका 18% है वो 20% होगा, देन आपका जो अभी 9% एचआर है उसमें 10% हो जाएगा, यानी फिर से 1 से 3% की बड़ी बढ़ोतरी होगी जब DA और डीआर जो है फिर से 50% क्रॉस करेगा। तो आपका जो DA और डीआर पर ही एचआरए पूरी तरह से उस पर डिपेंड होता है, जैसे जैसे DA बढ़ता जाता है वैसे वैसे एचआरए में भी बढ़ोतरी होती जाती है। चलिए हम नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ लेके चलते हैं, जो कि कर्मचारियों और पेंशनर्स के 18 महीने के बकाया से रिलेटेड है। आप सभी को पता है कि सरकार जो एक जो यूनियंस और फेडरेशंस है वो लगातार सरकार से रिक्वेस्ट कर रही हैं कि 18 महीने के DA और डीआर उनको प्रोवाइड कराए, क्योंकि उनको सख्त सख्त से सख्त ज़रूरत है। कई सारे यूनियंस और फेडरेशंस में आगे आई, इसीलिए 18 जो है अगस्त 2021 को एक बहुत बड़ी यूनियंस की मीटिंग हुई, जिसमें सभी ने उसमें तय किया कि सरकार जो है DA और डीआर प्रोवाइड कराए, जो भी अठारह महीने के DA और डीआर बचा हुआ। तो उसी से रिलेटेड एक नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं, जिसमें उन्होंने अपनी अपनी डिमांड्स रखी सरकार की तरफ से और सरकार से रिक्वेस्ट की है कि सरकार जो है उनको 18 महीने का DA और डीआर प्रोवाइड कराए। बहुत सारी यूनियंस और फेडरेशन जो है सेटलमेंट की सिचुएशन भी चाहती हैं, जिससे सरकार पर भी बोझ ना पड़े और कर्मचारियों को भी अपना DA और डीआर का जो एरियर है अठारह महीने का वो उनको प्रोवाइड मिल जाए। उन्होंने बोला है कि जो आगे इंस्टॉलमेंट्स है तीन से पाँच या चार से छः इंस्टॉलमेंट सर, सरकार उनको पैसा देने की जो है उन्होंने बोला, जिससे सरकार पर भी बहुत ज़्यादा बोझ ना पड़े। चलिए लास्ट न्यूज़ की तरफ लेके चलते हैं। लास्ट न्यूज़ जो आ रही है इसमें बहुत बड़ी खुशखबरी मिली है। पंजाब राज्य में काम करने वाले कर्मचारियों और पेंशनर्स के लिए आप देख सकते हैं, पंजाब सरकार ने गुरुवार को अपने कर्मचारियों के मूल वेतन में न्यूनतम पंद्रह प्रतिशत वृद्धि करने और कुछ भत्तों को फिर से बहाल करने की घोषणा कर दी है। राज्य सरकार की इस पहल से उसके खजाने पर पंद्रह हजार करोड़ रुपए का बोझ पड़ा है। एक सरकारी बयान के अनुसार इसके साथ राज्य के प्रति कर्मचारी वेतन और पेंशन में कुल औसत वृद्धि एक दशमलव जीरो पाँच लाख रुपए सालाना तक बढ़ेगी।
कर्मचारियों को इससे पहले 1 जुलाई 2021 से छठे वेतन आयोग की सिफारिशों को स्वीकार किए जाने से उनहत्तर हज़ार दो सौ पचास रुपये प्रतिवर्ष मिल रहा था। उसके मुकाबले अब उन्हें अधिक राशि मिलेगी। इससे कर्मचारियों को सैंतालीस सौ करोड़ रुपए का फायदा हुआ है। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता मंत्रिमंडल में बैठक में निर्णय लिया गया है। इससे कर्मचारियों को इकतीस दिसंबर 2015 के मूल वेतन के ऊपर वेतन में वृद्धि होगी। उन्होंने सभी मंत्रियों, प्रशासनिक सचिवों और विभाग अध्यक्षों को निर्देश दिया है कि वे अपने अपने कर्मचारियों से बात करके उनकी शिकायतों को जल्द से जल्द समाधान करें। तो आप देख सकते हैं इसमें DA से रिलेटेड बहुत बड़ी खुशखबरी थी, चाहे उनके, हम्म, चाहे छठे वेतन आयोग में काम कर रहे कर्मचारियों के लिए हो, चाहे एच आर ए से रिलेटेड हो, चाहे 31% महंगाई भत्ते से हो, या फिर 18 महीने के बकाया से हो। तो बहुत जो है इंपॉर्टेंट ये वीडियो था, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट था। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, शेयर जरूर सभी के साथ करेगा। ऐसी न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे।